फ्रेंड्स, जैसा कि गणेश चतुर्थी आने वाली है तो मैं लेके आई हूँ गणेश जी के प्रिय modak की रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे mawa Modak. तो mawa Modak बनाने के लिए ये मैंने दूध लिया है एक कप और एक कप लिया है मिल्क पाउडर। आप किसी भी ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं, मेरा होममेड मिल्क पाउडर, और आधा कप चीनी। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे instant mawa Modak. तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई रख देंगे। अभी मैंने गैस को ऑन नहीं किया है। तो इसमें सबसे पहले डाल देंगे हम मिल्क पाउडर और साथ में डाल देंगे इसमें एक कप दूध। अब इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। हमेशा मिल्क पाउडर जब भी आप मिक्स करें उसे ठंडे दूध में ही मिक्स करें, रूम टेम्परेचर पर, कभी भी गर्म वाले में ना करें वरना नॉट बन जाती है। और अब गैस को कर देंगे ऑन, क्योंकि हमारा मिल्क पाउडर और दूध आपस में मिक्स होने लगे। तो पहले हम बनाएंगे आज इंस्टेंट मावा और उसके बाद बनाएंगे हम modak. तो फ्रेंड्स, ये मैंने डाल दिया इसमें आधा कप पिसी हुई चीनी। सिर्फ 10 मिनट लगेंगे और हमारा मावा बनके तैयार हो जाएगा। तो हमें इसे पकाना है अच्छे से जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। तो फ्रेंड्स, गणेश चतुर्थी पे हम modak बनाते हैं क्योंकि हमारे गणेश जी को लड्डू और modak बहुत पसंद है। तो इसे बनने में बस 5 मिनट लगेंगे मावे को और 5 मिनट में हमारे modak बनके तैयार हो जाएंगे। और आज जो मैं modak बना रही हूँ वो बिना सांचे के बनाऊँगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो ये मावा बनना शुरू हो गया है, बस 2 मिनट और है, हमारे मावे ने कढ़ाई को छोड़ना शुरू कर दिया है। अब इस कंडीशन में हम कर देंगे गैस को बंद और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो फ्रेंड्स, मैं इसे इस प्लेट में निकाल देती हूँ जिससे ये जल्दी से ठंडा हो जाए। उसके बाद बनाएंगे हम modak. तो ये देखो, हाथ लगा के देखो कि अगर ये ठंडा हो गया है तो इसके modak बनाते हैं। तो अभी ये थोड़ा गर्म है तो इसे थोड़ी देर ऐसे ही ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारा इंस्टेंट मावा हो गया ठंडा। अब हम इसकी छोटी छोटी गोलियां बना के रख देंगे क्योंकि आज हम बना रहे हैं अपने गणेश भगवान के फेवरेट पसंदीदा modak. तो ये मैंने सारी गोलियां बना के इस तरह से रख दी हैं। और अब हम एक और प्लेट लेंगे जिसमें हम modak बना के रखेंगे, पर उससे पहले अपने हाथ में थोड़ा सा घी लगा लेंगे कुछ इस तरह से, जिससे कि मावा हमारे हाथों में चिपके नहीं। और अब इस मावे की गोलियां जो हमने कट करके रखी हैं उसे इस तरह से हथेली के बीच में लड्डू की शेप बनाएंगे और फिर अंगूठे से इस तरह से करते हुए ऊपर से इसे modak की शेप देंगे और नीचे से हथेली से इसे जैसे हम कोई चीज़ रखते हैं उसके शेप बना देंगे कि वो बिल्कुल अच्छे से हम रखें तो हिले डुले नहीं। तो कुछ इस तरह से। तो ये जो मावे के modak हैं, इंस्टेंट मावे के modak, वो बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाते हैं। ये देखो, मैंने दूसरी गोली ली, उसे पहले हथेलियों के बीच से लड्डू बनाया, फिर अपनी उंगली और अंगूठे से इस तरह से उसे शेप दी और नीचे से उसे ऐसी जगह बना दी कि जिससे वो आराम से रखें तो वो गिरे नहीं।
तो इस तरह से आप सबको मोदक की शेप दे दें। लेकिन आज हम बिना मोल्ड के बना रहे हैं तो मैं आपको भी इस पर निशान बनाना सिखाऊंगी कि ये बिना मोल्ड के भी हम इसे मोल्ड जैसी शेप दे सकते हैं। तो मैंने इस तरह से सारे मोदक को बना के तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स, इस पर बिल्कुल लगे कि हमने सांचे से बनाया, उसके लिए हम एक नाइफ़ ले लेंगे। पर नाइफ़ पे भी आप पहले कोई घी लगा लें जिससे कि वो हमारे इस पर चिपके नहीं, और फिर थोड़ी थोड़ी दूरी पे इस तरह से निशान बना दें। तो लग रहा है ना बिल्कुल सांचे से बनाया हो मोदक। तो बिना सांचे के भी हम बहुत आराम से घर पे modak बना के तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी, जिसे बनाकर आप अपने गणेश भगवान को भी भोग लगा सकते हैं और हम सिर्फ
10 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं मावा मोदक, इंस्टेंट मावा मोदक। और एक बात, अगर आपको इंस्टेंट मावा मोदक बनाने के लिए मिल्क पाउडर ना मिले आसपास तो उसका लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी कि आप घर में मिल्क पाउडर कैसे बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, modak तो हो गए तैयार, लेकिन अभी इसे हम गार्निश करेंगे। तो गार्निश करने के लिए मैंने दूध में केसर भिगो के रखा हुआ है, तो उन धागों को इस तरह से हर एक modak पे लगा देंगे, जिससे हमारे modak दिखने में तो सुंदर लगेंगे ही और कोई नहीं कह पाएगा कि ये modak आपने घर में बनाए हैं। तो फ्रेंड्स, इस गणेश चतुर्थी पे एक बार आप इंस्टेंट modak ज़रूर ट्राई करें और मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो जो मैंने घर के सामान से ही बड़े आराम से घर पे बनाई है, तो मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और फ्रेंड्स, इस गणेश चतुर्थी पे एक बार ही मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, जो है instant mawa modak recipe, only 10 minutes. फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में। Bye bye, see you, take care, enjoy. Geeta Singh recipes. Thanks for watching.